कि अज़ें गुडबर्णिंग नमस्ते जए जगनाद वेल्कम बैक तो माई चैनल हम अभी बताने जा रहे है और आज का जो हे खी बनाने जा रहे है और इस खी कैसे बनाना है और देखाने जा रहे है और इस वीडियो में आपको दिखने मिलेगा और देशी सूद चीज कैसे बनाना हो मेरे गी और आप उसको यूज कर सकते खाने के लिए और यह दिए जलाने के लिए इस वीडियो में आपको यह मिलेगा जो आश्चेने तरीके से कैसी खी बनाओगे दूद करने के बाद जो जो धूद धंडा हो जाते उसकर एक लेयर जाता है उसको निकालके एक डबा में रखना आए और वह 15-20 दिन में आपका यह दबा बर जाएगा और आप पहले सोचिया आप एक क्या करते हैं खाने में युण करते हैं और बिया जलने में इसकरते हैं हम आईर वेदी की हिसाब से अच्छा है घी को हम क्या करते गी चाने प्रेट की छादध होता तो इसलिए हम क्या करते हैं जो रिफाइंड ऑल को जितना काम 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 कीजिए ज़दे ज़दा यह जो नन रिफाइंड ऑयल है इसको इसकीजिए अब इसकी इसाब से अम घी उसका रहे है इसका बारे में हम बता है इसकीजिए में आप दिखिए कैसे बटर से घी निकाल रहे है पहले इस दो डबार में बटर निकाल के जालने रहे है अब जाएंग कर गिए ड्रैंडिंग करनेगवाद पूरा उपर आजाएंग वाटर के कड़ाई में रखाऊंग झालने अबदार के ड्रैंग कर आजाएंग वाटर के कड़ा पूराँ प्राइम कराएंग कर दो तो कर दो कलते रहे हैं जाएंग सहो जाएंग झालने रहे हैं खभतका गिए झाल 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 इस वीडियो का अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और एक चीज आउ मत विलिये बेल आइकन दवाएए झाल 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 झाल